गाउं को खुले में सौच मुक्त कराने का सफर मुस्किलों से भरा था लोग मानते ही नहीं थे कभी जगए तो कभी पानी ना होने का हवाला देती मैंने सोच लिया था गाउं को खुले में सौच से मुक्त करना है लोगों के घर घर जाकर लोगों को सौचाले बनाने के लिए समझाया मैंने किसी तरह लोगों को समझा कर सौचाले तो बनवा दिये पर अब लोग सौचाले का इस्तमाल नहीं कर रहे थे फिर CLT के सदस्यों और स्वायम सवयकों की मदद से सुबह सुबह फॉलो अप किया ये है हमारी स्वच्छाग्रही तमिलनाडू की ऐसर राजलक्ष्मी जिन्होंने सत्यागरह से स्वच्छागरह को अपना लक्ष बनाया और अपने गाउं को घंदगी से मुक्त कराया धन्यबाद राजलक्ष्मी जी स्वच्छागरह के लिए झाल झाल झाल